तो जो हमने कल पढ़ा था उसके आगे हम चलेंगे जैसा कि आपको बताए कि आज 15 सेप्टेंबर है as your knowledge, for your knowledge I want to tell you what is the importance of today today we are celebrating as our national language Hindi दिवस तो हालक मैं आपको यह बताना नहीं चाहरा हूं क्योंकि मेरा टॉपिक अपना जो विशह है उस विशह के अंतर के जो हमारा आज का टॉपिक है वो है मंडल सिध्धान और मंडल सिध्धान आता है परास्ट संबंदों से संबंदी जो नीती है यह हम जिसे वर्तमान में foreign policy का नाम देते हैं तो यह जो foreign policy है आप जानते हैं कि इसका जो सावान्य अर्थ है दो रास्टों के मध्ये दो या अधिक रास्टों के मध्ये संबंद ठीक है जैसे कि आपको बताएं कि यह जो संबंद है वो दो या दो से अधिक रास्टों के मध्ये स्थापित किये जाते हैं क्योंकि हमने पहले ही पढ़ा था अभी जो मनुं के जो सिध्धान थे उनमें जो सप्तांग जो सिध्धान थे उन सिध्धानतों में एक रास्ट एक जो अंग है वो है मित्र यानि आपका जो फ्रेंड है वो आप जानते कि फ्रेंड क्या होगा कोई रास्ट होगा मित्र कौन होगा? किसी राष्ट की बात करें, राष्ट का मित्र कौन होगा? राष्ट, राष्ट का शत्रू भी कौन होगा? कोई राष्ट, तो इसका मतलब ही हो गया कि इन दोनों राष्टों के बीच, मित्र राष्टों और शत्रू राष्टों के बीच अपनी विदेश न पहा था कि कोई भी राष्ट अकेला नहीं रह सकता उसे किसी ने किसी राष्ट के साथ संबंध स्थापित करने ही पढ़ेंगे नहीं भी करेंगे तो उसका भी एक अन्य प्रकार की केटेगरी में उसको रखा जाएगा जैसे हम इसमें बात करेंगे मंडल दर बात करेंगे संबंध होंगे, बुख्यत है, वे संबंध ही हमारी क्या क्यलाएंगे, पर रास्ट या विदेश निती है, हम मनु की बात करें तो हम लिखेंगे पर रास्ट संबंध, पर कामतलब आपको पता ही जनरिली पर यानि दूसरा रास्ट यानि रास्ट ठीक है, सांस्क्रतिक, गोलिक जो संस्ता है उसे किसका नाम दिया जाकता है रास्ट का सांस्कृतिक आधार पर जिन का क्या है एक ही करण है यह जिनकी जड़े आपस में मिली हुई है वे सभी क्या क्या लाइंगे रास्ट तो हम बात करें इन दो राश्टों के बारे में और और इसका जो मूल सिध्धान्त वो है कि कोई भी राष्ट क्या नहीं रह सकता अकेला नहीं रह सकता तो उसको संबंद बनाने ही पड़ेगा और वो जो σंबंद बनाएगा वो डिसाइड करेंगे कि वो हमारा मित्र रास्ट है या हमारा शत्रु रास्ट है एक्जाम्पल के लिए देखें तो उस समय जितने भी रास्ट थे उनकी बजाएगर आप देखें भारत का उधारन देखें क्या भारत के किसी रास्टों के साथ सम्मंद नहीं है ऐसा है क्या सभी लोगों के रास्दूत भारत में हैं और सभी देशों में भी भारत के रास्द भारत के राज़दूद भी सभी देशों में है ठीक है और सभी देशों के राज़दूद भी का है भारत में है ठीक है तो आज भी यही पोजिशन और उसमें भी यही पोजिशन थी तो यह क्या है यह हमारे पर राष्ट संबंदों को निर्धारित करने वाली नीति है अब इ किसी राष्ट को या तो अपने पक्ष में करना या किसी राष्ट को दूसरे जो पक्ष में हैं उस पक्ष से उसको अलग कर देना इस तरह की नीती की बात की जा रहे ही किसमें पर राष्ट संबंदों अब यह कैसे कैसे होंगे क्योंकि हमने बात कर रखी है कि मनुप पहले ज सिध्धांतों की बात करेंगे जब भी हमारे पास पर राष्ट्र संबंदों की बात आएगी और जो दोनों तक्व हैं या दोनों सिध्धांत हैं या दोनों जो पक्ष हैं या दोनों जो प्रकार हैं वे क्या हैं सैध्धांतिक और व्यवारिक तो आप देखें या आपके वे ही उन ही संबंधों को या उन संबंधों का संचालन जो है या वो संबंध किस प्रकार से आगे बढ़ाए जाएंगे उन संबंध ऐसी प्रकार की जो व्यवस्था है उस व्यवस्था का ही नाम क्या रख दिया गया है हमारे द्वारा पर राश्ट संबंध या मनु के द्व क्यों क्योंकि यह भी तो विविन प्रिकार की नीति है संबंद एक फिक्स नहीं है सांस्क्रतिक संबंद है ठीक है आर्थिक संबंद है राजनेतिक संबंद है ठीक सैनिक संबंद है एतिहासिक संबंद है यह पीडी तर पीडी किस प्रिकार के संबंद चलते आ रहे हैं पूर्वा में हमारे संबंद कैसे रहे था उस रास्टो आधी जो पक्ष है रास्ट को ध्याम में रखते हुए संतूलन स्थापित करने की नेति क्या क्या लाती है पर रास्ट संबंद क्या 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 लाती है निति पर रास्ट संबंद क्या लाती है ठीक है अब ये जो नीती है अब इस नीती को हमने कहा कि इसमें इतने पक्ष है शामिल तो हम इन पक्षों को किस प्रकार से डिवाइड करें कि ये जो नीती है ये भली प्रकार से काम करें तो इसलिए मनु ने इसके दो पक्ष बता है पहला क्या हो गया पहला हुआ आपका सैध्धानतिक पक्ष ठीक है अब सैध्धानतिक पक्ष से हमारा तात्परी होता है जो आप मेंटल वर्क करते हैं वह किसमें आएगा सैध्धानतिक पक्ष यानि सिध्धानतों के निर्मान में या नीतियों के निर्मान में आपने जो मानसिक क्षमताओं का प्रयोक किया है या आपके मैंटल एबिलिटी के माध्यम से जो सर्वस्ट्रिस्ट नीति जो बनाने का प्रयास किया है वह सर्वस्ट्रिस्ट नीति किसमें आएगी सैध्धा और उन सिद्धानतों को एप्लिकेंट करने के लिए या इंप्लिमेंट करने के लिए जो आप कारे करेंगे वुट सारे किसमे आएंगे व्यवारिक पक्ष में तो आपको इसको याद रखने करा सकता नहीं है यह है आपका मानसिक पक्ष जैसे नेती निर्धारण सिद्धानतों का निर्मार नियमों का निर्मार आदी किसके इंतर करता आज आएंगे इस सिद्धानत के अंदर इस पक्ष के अंदर ठीक है व्यवारिक पक्ष में क्या आएगा सैद्धानतिक पक्ष को लागू करने के लिए सैद्धानतिक पक्ष को लागू करने के लिए या लागू करने की नीती या लागू करने के लिए की गई किरियाएं ठीक है? तो इस तरह यह जो डिवाइडेशन है उसको करने का कारण यही था कि हम किसी भी प्रकार से उचित नीति का विशलेशन कर ले पहले तो विशलेशन करने के बाद उसको करने के लिए क्या-क्या किरियाएं होनी चाहिए आप भी देखते हैं कि आप अगर कहीं जाते हैं तो प्लानिंग पहले करते हैं कोई भी काम शुरू करने से पहले आप उसकी प्लानिंग करते हैं, आपने सब्जक्ट लिए तो आपने पहले प्लानिंग की कि मुझे कौन-कौन से सब्जक्ट लेने चाहिए, वो सब्जक्टों को लेने के लिए जो आप mental stress ले रहे हैं, या mental help ले रहे हैं किसी की, या mentally जो work कर रहे हैं, वो क्या कर रहा है, वो आपके सध्धान्तिक पक्षों का निर्मान कर रहा है, फिर उसको करने के बाद आप subject लेने के लिए गए फारम भरा subject गुरूप बनाया, फ्रेंड से बात की कौन-कौन-कौन-कौन subject को ले रहा है, कौन से college में तुम जा रहे हो, मेरे पुछा था, उसको implement करने के लिए आपने जो कारे के या किरियाएं की, वे सारी किरियाएं किसके इंतर करता हैंगी, व्यवारिक वक्षिक अंतर गया, तो हम देख रहे हैं कि इस कारण हम कह सकते हैं कि यह जो वर्गी करन है, इस आधार पर मनु के वर्गी करन को वैज्ञानिक वर्गी करन माना जा सकता है, वैज्ञानिक और संतूलित वर्गी करन माना जाता है ठीक है? तो आप देखें कि यह जो व्यक्ति है, यह साधार्न व्यक्ति नहीं है, साधार्न सामान्य मानव नहीं है, इसने अपने सिद्धान्तों से इस प्रकार की व्यवस्था को इस्थापित किया, जो आज भी उसके बाद चानक्या ने भी मंदल सिद्धान्त की बारे में चर्च किया है शुक्र ने भी इस तरह की चर्चाएं किया है तो यानि यहीं पर यह जो वैज्ञानिकता है इस सिध्धान्त की या इस पर राश्य संबंद नीती की वह अपने आप में प्रूब हो जाती है जिस कारण आगे के व्यक्तियों ने भी इस नीती का अनुसरन किया राज्य का शत्रू चीन तो चीन के उधर उस साईड में है मिस्टर रूस समन्ध बनाने का प्रयास कर रहा हैं प्रारंब से हमारी नेती उनके प्रती उधार वादी लए या चीन के जो भोगलक छेत्र से जुड़ेवे जो रास्ट हैं, उनको अपने पक्ष में करना है, जो कि इसकी पर्राष्ट निती के अंतरगत मंडल सिधान्त में आता है, जिसकी चर्चाम आगे करेंगे, तो आप देखें कि जो आप हम बात कर रहे थे, वो विशय हमारे पहला प्रशन तो यहीं आ जाता है कि उसके कितने पक्ष बताए गए हैं, ठीक है, या फिर विदेज निती होती क्या है, आगे चलते हैं, अब हम आगे बात करेंगे, एक एक पक्ष की इनके, तो हम सबसे पहले सैद्धान्तिक पक्ष को ले रहे हैं, देखो मैंने पहले भी कहा था, when you read Mr. Manu, तो first of all you think you are a king of your destiny, ठीक है, or your state, तो ध्यान रखें कि जब तक आप यह feeling नहीं आएगी, तब तक आप इस चीज को समझने की कोशिश नहीं करेंगे, समझ में आएगा तो भी आपको यह थोड़ा सा boring लग सकता है, ठीक है, तो हम बात करें सबसे पहले सैद्धानतिक पक्षों की, ठैद्धानतिक पक्ष, अब सैद्धानतिक पक्ष के अंतरगत हम बात कर लें कि सैद्धानतिक पक्ष का क्या म toothpaste हो गया, पहली बाद तो ध्यान रखें कि यह जो सैध्धानतिक पक्ष है यह भोगोलिक सीमाओं पर या भोगोलिक स्तिति को ध्यान में रखते हैं इसको निर्धारित किया जाता है यानि यह मुख्यत है आपकी भोगोलिक जो सीमाओं हैं उन सीमाओं पर ध्यान रखता है और उन सीमा इसके अलग-अलग भाग के अंतरगत जो हम सैध्धान्तिक पढ़ रहे हैं उसके सैध्धान्तिक का मतलब हुआ कि आप किन-किन सिध्धान्तों का पालन करना चाहते हैं जब आप युद्ध लड़ेंगे तो युद्ध से पहले नियम बनाते हैं कि इन इन नियमों का पालन किया जाएगा युद्ध के अंतरगर रात में नहीं होगा गायल की प्रटेक नहीं किया जाएगा शत्रुपक्ष के डॉक्टर को अगर हमारे जरुत होगी तो हम भी भेज आपने देखा होगा रामयन में आपने देखा होगा कि जब लक्षमन के चोट लग जाती है तो रावन के यहां से वैद यहां आ रहे है युद्ध में ऐसे आपने देखा होगा कि भगवान कृष्ट का नाम एक रंचोड भी है तो रंचोड इसलिए पड़ा आप उन्होंन सब ऐसा बिलकुल भी नहीं था कि वगवान कृष्ण किसी शक्त्रू से पराजित होकर या पराजे के डर से भाग जाएंगे ऐसा नहीं था उन्होंने वहाँ पर एक कुशल नीती रखी एक राजा को वर्दान मिला हुआ था कि जो व्यक्ति उसको नीद से जगाएगा और सब सामने जो व्यक्ति पस्तित होगा वह आंख फुलते ही या जिसको भी वो राजा जो सोया हो है वो देखेगा तो जिस पहले व्यक्ति को देखेगा वो क्या हो जाएगा भस्म हो जाएगा तो भगवान कृष्ण ने अपने किसी शक्त्रू को वहां पहुंचाने के लिए उस प्रकार से उसको अपने पीछे दोडाना प्रारंब किया और वो आगे आगे भगवान कृष्ण और पीछे पीछे वो राजा जिसको भगवान कृष्ण से को नस्ट करवाना था उस राजा के मादिया तो वो राजा गुफा में सोया हुआ है तो वहां पर जब वो राजा सब तरह से वो समपन है लेकिन जहां जैसी आवशक्ता है वहां वैसा वो काम कर रहे हैं जहां शस्त्र उठाने देवां शस्त्र उठाने हैं जहां शस्त्र नहीं उठाकर मानसिक कारे से ही किसी पक्ष को हराया जा सकता है वहां पर मानसिक कारे को करते हुए उस शत्र को क्या करना है हराना है तो ऐसा भोगोलिक पक्ष का ध्यान रखा गया यानि भोगोल को किसी राष्ट के मित्र राष्ट हो या चाहे शत्रू राष्ट हो उसके भोगोलिक शेत्रफल का ध्यान रखा गया और उसके आधार पर इसका वर्गी करण किया गया जब इस भोगोलिक पक्ष का ध्यान कर दिया जाएगा तो इस आधार पर इसका वर्गी करण किया गया और उस वर्गी करण का लाब क्या हुआ कि शत्रू पक्ष को तो अकेला कर दिया जाए शत्रू पक्ष को अकेला करना ठीक है और मित्र पक्ष को या मित्रों की संख्या क्या करनी है बढ़ानी है ठीक है मित्र पक्ष को या मित्र पक्ष की संख्या बढ़ाना ठीक है तो दोनों बाते आते हैं मंदल सिध्धान्त के अंतरगत जो की आपके शत्रू की संख्यातों निरंतर क्या करना चाहेंगे आप कम और जो मित्र हैं उनकी संख्या भी बढ़ाना चाहेंगे और उनकी शमताओं में भी क्या करना चाहेंगे व्रिद्धि करना चाहेंगे उस संख्या दोनों को बढ़ाने कि कोशिश करेंगे और शत्रू को अकेला करना दाएं जैस सिध्धान के अंतरगत śट्धानतिक पक्षों मे तो हम α ум कौन-कौनसी नीतियों का यह किन-किन छिद्धान्तों की अधार पर हम ऐसा करने में सक्षम हो सकते हैं इसकी चर्चा की जाएगी इसके अंतरगर आगे देखें आपके माध्यम से आपको जो कुछ भी पता है कि मित्र जो होते हैं वो इस्थाई होते हैं क्या और शत्रू भी क्या इस्थाई होते हैं क्या आपका जो व्यवार है वह अंतराष्टे इस्थाई होंगे या नहीं होंगे तो इस प्रकार का जो वर्गी करन किया गया इस प्रकार सेद्धान्तिक पक्ष में conceptual आस्पेक्ट जो हैं सेद्धान्तिक पक्ष में निम्न नीतियों को शामिल किया गया या बर्गी करन करने के लिए या बर्गी करन किया गया ठीक है तो सबसे पहले इसमें है एक तो आता है मंडल सिधान्त ठीक इसके बाद आता है दूसरा आता है सागुन्य या सडगुन्य नीति ठीक है सडगुन्य भी कहते हैं सागुन्य भी कहते हैं तीसरा आता है उपाय यह तीनों किस में शामिल है सद्धान्तिक पक्षमे किसके सद्धान्तिक पक्षमे पोरेंड पॉलिसी किसकी पोरेंड पॉलिसी है मनु की ठीक है तो आपके समझ में आ गया होगी बात कि हमें किस नीति के अंतरगत क्या-क्या काम करने होते हैं तो एक बार इसको देखें आप मंडल सिद्धान्त के अंतरगत में बता दूं आपको इसमें तो क्या-क्या पूछा गया है जापकी रही बता दूं के अंतरगत लगत क्याफें करेंगे इसमें आपको बता हैं ठीक हैं ये छे हैं संख्या क्या आदा है अपको रुपाये हैं ये सारी चीजे पढ़ने वाले हैं हम इसके अंतरगर्ण इनको देखें आप याद करने का प्रयास कीजिए अपलाई करने के कोशिश कीजिए अपने आसपास अपने मित्रों में अपने शत्रूओं में क्योंकि आप क्या है एक किंग है इसके बाद हम एक एक करके देखते हैं को देखें पहला हम पढ़ रहे हैं मंदल करें आसा क्या है तो ले खोड़ेश करने मित्रों में क्योंकि आप करने के देखते हैं क्याहां है इसके बाद कि आप करने कोशिए धो बार लो पर लो फो बारा चुम्स भार लो प्हों कर दो हो रहा हुआ बार लो गजाश चला लोग कर दो हो रहा हुआ कर दो कर दो यह ध्यान रखे आपको माइंड में रहना चाहिए ठीक है आपको में रहना चाहिए ठीक है इंगाहे एंगाँ झाल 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 अभी तक आप इनके वारे में कुछ नहीं जानते हैं ऐसा मान कर चलें जानते भी हैं तो सुन ले पहले इसको देख लें यह आप है यह कौन है यह आप है क्योंकि आप क्या है महत्पा कांशी राजा है जिस तरह आप अपनी परसंटेज को लेकर चाहते हैं कि वह सरवाद ही करें जैसी मैं मैंनत करूं वैसी रहें तो ऐसी इच्छा हैं कुछ इस राजा की भी जागती हैं और यह राजा क्या करने की कोशिश करता है यह अपनी सीमाओं का विस्तार करना चाहता है अब सीमाओं का विस्तार करेगा तो अपने चारोड देखेगा तो हमने पहले ही बात की कि ये जो मंडल सिधान्त है ये भी भौगुलिक सीमाओं पर आधारीत है तो इस मंडल सिधान्त का मानना है कि जिन भी गाज्यों की सीमाएं आपस में टच करती हैं जुड़ी हुए हैं कर रही हैं वे आपस में कभी भी मित्र नहीं हो सकते हैं यानि यह जो विजिक इश्व है यह जो महत्वकांग्षी शाशक है यह जो शाशक है वह इतना महत्वकांग्षी है कि यह सुरुवात करेगा इसका दूसरा पक्षी यह भी है सीमा है शत्रू क्यों है क्यों कि आपको होना चाहिए कि अगर इसको अपने सीमाओं का विस्तार करना है तो सबसे पहले किसको देखेगा अपने पडोस में कौन है यह भी काम करता है तो यह इनको को इंक्लूट करने की कोशिश करेगा या तो ठीक है या फिर इनके पहले से संबंद इस तरह से खराब होंगे कि यह मित्रवत वैवार नहीं कर सकते इसलिए मनु कहता है कि जिन भी दो रास्टों की सीमाओं आपस में टच करती है अटैच है वे कभी भी मित्र नहीं हो सकते श ठीक है तो और दूसरे मैंने आपको बताई दिया कि अगर इसको अपने सीमाओं का विस्तार करना है बड़ा होना है तो यह क्या करेगा इनके साथ अटैच करेगा इसको अपने में अटैच करेगा इन दोनों को अपने में शामिल करेगा फिर आगे विस्तार करता जाए ठी ये और ये ये तीनों तो आपस में क्या हैं? मित्र हैं ये तीनों आपस में क्या हैं? ये तीनों आपस में मित्र हैं और ये ये और ये ये तीनों आपस में मित्र हैं ठीक है? अब आप देखें कि सीमा है हो जब ये शत्रु है और ये इसकी सीमा के अंतर के ताया हुआ है ये तो ये दोना आपस में क्या होंगे मित्र होंगे जैसे मैंने पहले बता दिया अब इसका अपने पडोशी रास्ट से क्या होगा पंगा होगा अब पंगा होगा इधर इससे पंगा है और इससे पंगा है तो इसका जो सीमावर्ती रास्ट है वो यह है इससे इसकी मित्रता है और यह जो इसका सीमावर्ती रास्ट है इससे इसकी शत्रुता है तो यह दोनो मित्र हैं आपस में और ये दोनों आपस में मित्र हैं सीमाओं के आधार को है संबंदों की बात नहीं की जा रही है अभी इन दोनों की सीमाओं आपस में एक दूसर को टच कर रही हैं तो जिन दो राश्कों के आपस में सीमाओं टच करती हैं वो दोनों आपस में कभी भी क्य करने से पहले इसको अपना मित्र बनाने का प्रयास करेगा और जब यह दोनों मित्र होंगे तो यह दोनों आटोमेटिकली यह दोनों मित्र हो जाएंगे क्योंकि इससे खत्रा इसको भी है और इससे खत्रा इसको भी है तो यह दोनों खत्रे वाले जो व्यक्ति हैं यह यहां संब्सक्राइब क्या हो जाएंगे मित्र हो जाएंगे ही कौन से मित्रों की स्रेणी हो गई है यहtte इस ईसा मचिए कर सामने वाले यह निकल सकते हैं सामने से हमारा थात्तर यह यह हैं कि यह जब भी हमला करेंगे या जब भी कोई नीती परिवर्थित करेंगे या कुछ भी जो कार्य करेंगे वो सामने से करेंगे यानि कहकर या बोल कर और इसके बगल में यह जो हैं यह कैसे माने जाते हैं यह तीनो पीट पीछे वाले शत्रू और पीट पीछे वाले म मित्र वर शत्रु और यह क्या है सामने वाले मित्र और शत्रु यानि राजा की अनुपस्तिती में यह जो है वो मित्रता भी दिखाते हैं इंदर जो है जैसे की बात करें यह और यह ठीक है और यह राजा की अनुपस्तिती में यह राजा कहीं और व्यस्त है ऐसी परिस्तिती में क्या दिखाते हैं शत्रुता दिखाते हैं ठीक है तो यह इस तरह के शत्रु हैं और यह हमेशा राजा को पता रहता है कि यह मेरे शत्रुओं की श्रेणी में आते हैं या तो इस तरह के डिवाइडेशन कीया है मनु ने और मनु के आगे जब चानक के आएंगे वो भी ऐसा ही करेंगे तो यह बहुत जरूरी चीजे हैं क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अकेला राजा कभी भी क्या नहीं कर सकता एक बड़े सामराज्य की स्थापना नहीं कर सकत जैसा कि आपको दिख रहा है विजी गीशू सरवादिक मेटवा कांख्षी व्यक्ति है जैसा कि मैंने लिखा है और यह अपनी मैटवा कांख्षाओ को पूरा करने के लिए पड़ोसी राश्ट पर जा करेगा ऐतेक कर सकता है और इस पड़ोसी राश्टों के बीचवे जो जो व्यक्ति होते हैं, समराट बनने के लिए युद्ध को प्रतेक्स तोर पर अंतिमत्यार के रूप में शामिल करते हैं, उससे पहले एक गोडा-दोडा देते थे, जो जहां तक वो गोडा शांति पूरवक जाता जाएगा, वो राज्ये इसकी सिमाओं के अंतरगत आता जा है, तो ऐसा राजा उससे क्या कर लेगा, विद्ध कर लेगा, ये अलग दीती प्रखार कियोगे, लेकिन उद्देश का है, सामराज्ये विस्तार, यहां भी उद्देश का है, सामराज्ये विस्तार करने का, अपनी भूमिकां को मजबूत करने का, तो उसके लिए प्रयास क के हुए वो सारे क्या हैं शत्रु हैं और जिनके भी आगे डैस लगा हुआ है वे सारे क्या हैं मित्र हैं ये ध्यान रखें आप ठीक है मित्र हैं और शत्रु है दो तरह के इस सिध्धान के अंतरगे एक बार हो देख लें आप विजी किशू जो अटेक करने का प्लान कर रहा है या जो महत्वा कांग्शी राजा जो कि अपने सामराजय का विस्तार करना चाहता है उसकी सीमाएं दोनों तरफ से या चारों तरफ से भी मान सकते हैं ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बता द नेक्स्ट देखे अगला क्या है मित्र अब इसको मित्र क्यों का है हमने क्योंकि इसकी सीमाएं इससे टच हो रही है और ये दोनों आपस में कभी क्या नहीं होंगे मित्र नहीं होंगे तो ये दोनों आपस में क्या नहीं होंगे मित्र नहीं होंगे तो शत्रू का शत्रू ह तो इसका शत्रू इसका क्या हो गया मित्र और ये भी इसका शत्रू है तो ये दोनों आपस में क्या हो गए मित्र जैसा कि हमने यह बताया ठीक है अब इसका पडोशी जो होगा वो इसका शत्रू होगा किसका इसका अब शत्रू ये इसका शत्रू और इस शत्रू का शत्रू इसका क्या हो गया, मित्र हो गया, ठीक है, एक नमबर अगर डाल दें, दो नमबर डाल दें, तीन, चार, पांच, ठीक है, तो एक और तीन आपस में क्या है, मित्र है, दो और चार आपस में क्या है, मित्र है, ठीक है, एक प्लस तीन, एक तीन और फिर यह समझ गया आप यह मित्र का मित्र है दूर का मित्र नहीं होता ही कि जैसे दूर के रिष्टेधार होते हैं तो यह विजी कीशु का दूर का मित्र है कैसे हुआ क्योंकि यह है इसके मित्र का मित्र है इसके मित्र का मित्र भी मित्र होता है और शत्रू का मित्र भी यहां तो क्या चल रहा है यहां क्या रिलेशन चल रहा है इसके मित्र का मित्र विजी कीशू के मित्र का मित्र और इन दोनों में क्या रिलेशन चल रहा है मित्र का शत्रू का शत्रू का शत्रू इसका क्या होगा मित्र ठीक है तो आगे जलते हैं हम इसको देखते हुए इसको आपके दिमाग में आ गई होगी अब हम लिखने का काम करेंगे देखें राज़िती कोई आसान सब्जेक नहीं है इसको जब समझ कर आप करेंगे तो यह आसान हो जाती है पहली बात तो मैंने बताई आपको यह किस पर आधारित है बोगोलिक सीमोग के आधार का पड़ोसी रास्टों के साथ रास्टों का वर्गी करन किया जाता है इसके अंतरगरत क्या कर रहे हैं इसके अंतरगरत जिन दो रास्टों की सीमा है जिन दो रास्टों की भोगोलिक सीमा है आपस में मिलती है वे कभी भी मित्र नहीं हो सकते किसके अनुसार मनु के अनुसार मेरे अनुसार नहीं है आपके अनुसार नहीं है किसके अनुसार है मनु के अनुसार ठीक है, यानि वे क्या हो गए है, शत्रू, ठीक है, दूसरी बाग, इस सिद्धान्त के अंतरकार, रास्ट्रों की, पांच श्रेणिया माने गई, ठीक है, उन पांच श्रेणियों की बात कर लें, पहली देखें आप, यह मैं पहले ही बता चुका हूँ, हलके फुल के तौर पर और यह देखें, पहला श्रेणियों कौन आएगा, विजिक श्रेणियों, दूसरी श्रेणियों में, अरी, ठीक है, अरी मित्र, अभी मैंने आपको बता दिया है कौन होंगे, अरी मित्र मित्र, अरी मित्र, ठीक है, तीसरी श्रेणियों आएगे, मित्रों की, यह मित्र देखकर मत रुख जाएगा, पहले यह शब्द देखेगा, अरी का मतलब शत्रू, ठीक है, इसको ध्यान रखेगा, मित्र, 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 इसके बाद देखेए, आप, चौथिस रेणियों में आते हैं, पीट बीचे के मित्र, यह पहले शत्रू देखेए, पार्षनी ग्राह, ठीक है, और पार्षनी ग्राह, सार, और पांच भी केटेगरी देखेए, इसमें आते हैं, आक्रंद, और आक्रंद सार, ठीक है, यह पांच तरह की जो केटेगरी है, जो श्रेणी है, उसके अंतरगर, इसकी अगर बात कर रहे हैं, तो यह वो महत्वा कांग्शी शाशक है, जो अपनी सीमाओं का विस्तार करना चाहता है, ठीक है, अब दिखो, आपके एक्जाम में जो आएगा, वो बात करना चाहता है, आपको बात ऐसी आएगी, कि जिसके अंतरगर तो आपको क्या करना है, इसका अर्थ पूछा जाएगा, इसका अर्थ इतना ही होगा, ठीक है, अब इसके बात चलते हैं, अब इसको लिखने की लेंगविज यही रहेगी, विजिक इशू के सामने के मित्रों की, सामने के शत्रूओं की श्रेणी, ठीक है, विजिक इशू के सामने के मित्र, ठीक है, उसके बाद आता है, पार्शनिंग रहे और पार्शनिंग रहे सार, यह हैं, विजिक इशू के पीठ पीछे के मित्र, पीठ पीछे के शत्रूओं, ठीक है, यह सामने, यह सामने, यह पीछे और यह भी पीछे, ठीक है आप देखिए ये और ये मित्र हैं शिर्फ ये और ये अब देखिए ये और ये क्या है शत्रू ठीक है ये बड़ अच्छे से आपके ध्यांग द्याना चाहिए अब इनके आपस के संबंध भी क्या हो सकते हैं अलग अलग हो सकते हैं अब मैं अगर इनको अब देखो आगे आपके लिए मैं बता दू इसको हम कह दें 2A और इसको हम कह दें 3A केटेगरी कितनी है अभी भी तील अब आगे चार कौन से हैं दो और कौन से हो देख लेते हैं यह आते हैं मध्यम और उदासीन यह आपके वाकई में वे जो पांच केटेगरी हमने लिखे हैं वे हैं अब इसका मतलब क्या होता है उदासीन का मतलब क्या हो गया उसे पहले मध्यम देखें जिस रास्ट की सीमाएं शत्रु और मित्र शत्रु और मित्र दोनों रास्टों से जुड़ी होते हैं दोनों रास्टों से मिलती है ऐसा रास्ट क्याकर आएगा मध्यम ठीक है बफर स्टेट जिसको कहते हैं और उदासीन को देखो आप उदासीन का मतलब हो गया है जो की इन चारों की श्रेणी में नहीं आता हो तो वो अब आप देखें इंपोटेंट चीज क्या है इसको आप देख लें अपने दिमाग में बैठा लें फिर इसके बाद आगे चलते हैं फिर इंगी बात करते हैं और क्या क्या बात है हमारे पात एक तो उनका अर्थ देख लें फिर उसके बाद चलते हैं झालते हैं ठीक है चले आगे देखें इंपोटेंट चीज है जो आप अपने पास रखें अपने दिमाग में रखें आगे चलते हैं अब इसमें आपको जो जानना है वो देखें कितने रास्ट हो गए मंडल सिद्धान्त के अंतरगत रास्टों की संख्या कितनी हो गई बाहर है पूचा गया प्रशन है ठीक है कैसे वी विजिगिशू आपको अरी मित्र गप्रकी टारीप्र मिक्र म्ट्र मित्रर मेट्र आरी मित्र मुत्र मित्र टीक है यहां से शुरू गरेशको पार्षणी ग्राह, आक्रंद, सार और आक्रंद सार कितने होगे बाहर है, ठीक है? कितने होगे टोटल? फिर मध्यम और उदासे हैं, तो टोटल संख्या होगे इनकी बाहर है, वन, टू, थ्री, पॉर, पाइप, सिक, सेवन, एट, नाइट, तैं, एलेवा, तो पूरे कितने होगे टोटल? 12, इसके बाहर हम दूसरी बात, प्रकृति कितनी होगे इनकी? 72. अब वो प्रकृति कैसी? यानि एक राज्य कितने प्रकार से शक्ति शाली है, या उस पर अटेक करने से पूर्व, या मित्रता करने से पूर्व? मित्रता या शत्रूता करने से पूर्व, क्या करना है आपको? उसकी ताकत का अंदाजा, शक्ति का आकलन करना है, शक्ति का आकलन करने के लिए आधार क्या होंगे? वे आधार ही क्या करेंगे? आपके संबंदों का निधारन करेंगे, तो वो आधार क्या क्या है? देखें तो, अमात्य, कोश, दुर्ग, ठीक है? दंड और जन्पद ये पाँच जो अंग है या सप्तांग में से जो पाँच है ये पाँच द्रव्वे कहलाते है ठीक है राज्जी कितने होगे है बार है एक राज्जी की अकेले की कितने प्रकर्ती है प्रकर्ती बाद किती है हमने उस प्रकर्ती का मतलब होगया साठ ठीक है और उस साठ के बाद जो हमने गुरुप बनाये था मद्यम मद्यम मित्र अरी मित्र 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 और इधर आकरंद और आकरंद साठ इनके आपस में तो प्रकर्ती का निर्धारन होगा ही होगा अब देखिया आप मित्र है मित्र मित्र है तो इनकी अलग अलग पांस तो है है और जब इन दोनों के आधार पर तुलना की जाएगी तो वो भी एक अलग पांस का निर्मान करेगी ठीक है नहीं तो इस तरह करते करते जो शेश हैं ऐसे ही वो जो शत्रु हैं अरी है कहने का आत्रा अरी अरी मित्र और अरी मित्र मित्र ये अलग अलग तो पांच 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 पंद्रा और जब इन पूरों को कर लेंगे एक साथ तो वो कितनी हो जाएंगी 20 तो इस तरह करते करते जो शे या उस पर अटेक करेंगे तो यह कुल प्रकृतियां कितनी हो जाएंगी उस राज्य की यहां पर तो अलग अलग राज्य है और जब दोनों मिल जाएंगे तो एक समू तो इसकी शक्ति अपने आप बढ़ जाएगे ठीक है यह मूवी देखिए ना आपने दो तो पांच हो जाते हैं वो पांच के होते हैं दो की शक्ति दो की यह शक्ति है दो की यह शक्ति है लेकिन जब दोनों जोइंट हो जाएंगे तो एक एक स्टा ही लेकर जाएंगे ठीक है आला कि गनित के साब से तो गलत है लेकिन शक्ति के आधार पर यह चीज क्या है उप्युक्त है ऐसा होता है दो कम जो लोग मिलकर एक बड़ी शक्ति का निर्मान कर सकते हैं और उसी प्रकृति के आधार पर उनको कितने प्रकृतियां बताए गई है 72 आगे चलें आगे हम जि धांत का इंपोटेंस क्या है यह क्यों होना चाहिए एक तो जब भी आपकर को अटेक करेगा तो आपका गुरुप जितना बड़ा होगा उतना आपको क्या रहेगा बेनिफिट रहेगा यानि आप पर शत्रु अटेक करने से पूर्व आपकी इस शक्ति का क्या करेगा वो आंकलन करेगा आप उसके इन संबंदों का आघले करने के बाद ही आटेक करेंगे अगर आप बिना सोच्टे समझे उस राज्जे पर अटेक कर दिया और बात पता-लगा इसके साथ बहुत बड़ा ग्रुप है आप देखतेए अगर यह नाम सुनॉरू का नाटो का तो नाटो एक सैनिक संगठन है और वर्तमान में भी काम कर रहा है तो एक अकेला रास्ट तो अमेरिका है इस गुरूप में एक अकेला रास्ट कौन है अमेरिका वो अमेरिका तो अपने आपने पावर्फुल है लेकिन वह भी लगभग तीस रास्टों का एक संगठन उसने ब अमेरिका पावरफुल हो फिर वो 29 राष्ट मिलकर भी एक गुरूप का निर्मान कर रहे हैं तो गुरूप के तौर पर भी अमेरिका बहुत पावरफुल है और अखेला अमेरिका ही है पावरफुल लेकिन गुरूप के साथ जोड़कर उस शक्ति में क्या हो जाती है बहुत ज्यादा वृद्धी हो जाती है बडूत्री हो जाती है ऐसी बात हम कर रहे हैं कि हमें भी शत्रूओं के बहुत